Hello dear students, welcome back to my channel ScholarshipTutor. इस चैनल के माध्यम से आपको Nmms exam से जुड़ी और अन्य स्कॉलरशिप के बारे में भी सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट्स दी जाती है। इसलिए आपसे मेरा अनुरोध होगा कि इस चैनल को Subscribe करके Bell icon ज़रूर दबा के रखें ताकि आप हमारी कोई भी Updates Miss ना कर सकें। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि आप Nmms परीक्षा 2022 का result किस प्रकार चेक कर सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए अति महत्वपूर्ण होने वाला है, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य से ही क्यों ना हो। आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आप अपने result को कैसे अपने मोबाइल फ़ोन या डेस्कटॉप से देख सकते हैं। इसलिए इस वीडियो में अंत तक बने रहें। देख सकते हैं कि हम अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर आ चुके हैं और इसके बाद आपको अपना क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है। आपसे मेरा एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप अपने फ़ोन को रोटेट कर लीजिए पोर्ट्रेट व्यू में, जिससे आपको फुल स्क्रीन अच्छे से दिखे और आप समझ पाएँ। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है। उसके बाद हो, इसका होम पेज इस प्रकार से आएगा। उसके बाद आपको सर्च करना है Nmms result 2022 8th class, ऐसे आपको सर्च कर लेना है Nmms result 2022 8th class. उसके बाद आपको गो पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार से लोडिंग लेगा। आपको ऊपर वाले पे आपको क्लिक नहीं करना है, ये ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है इसका। हम सबसे पहले जाएंगे school career dot com. यहाँ पे आप जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट में ऐसा आएगा, फिर आपको नीचे स्क्रॉल करते रहना है, करते रहना है। उसके बाद आपको आना है school career three sixty dot com. आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसी वेबसाइट पर आपको विजिट करना है। ये हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद school career three sixty dot com. उसके बाद आपको नीचे स्लाइड करते रहना है, ऐसा आपको इंटरफेस आएगा। सबसे पहले उसको आपको सबसे पहले नीचे स्क्रॉल करना है, ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। उसके बाद आप देख सकते हैं state wise NMMS result 2021 से 22 एट्थ क्लास वेबसाइट। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कि state wise NMMS result 2021 से 22 एट्थ क्लास, ये हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है सभी स्टेट के लिए। ऐसा नहीं है कि हम एक स्टेट का बता देंगे आपको ऑफिशियल वेबसाइट और उसी ऐसे में आपको प्रॉब्लम हो जाएगा अगर आप किसी दूसरे स्टेट से हैं। इसलिए आपको हम सभी स्टेट का ऑफिशियल वेबसाइट दिखा रहे हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं Nmms Andhra Pradesh का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, H T T P B S E A G O R G. आपको ऐसे टाइप करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी मेहनत से आपके लिए सभी स्टेट का लिंक वहाँ पे दे दिया है। आप वहाँ अपने स्टेट का नाम देख के उसके सामने वाले लिंक पे क्लिक कीजिए। उसके बाद इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आप पहुँच जाएंगे अपने स्टेट के। उसके बाद थ्री डॉट यहाँ पे दिखेगा आपको, थ्री डॉट पे क्लिक करके उसके बाद result पे जाइएगा, आपको result आराम से ईजिली आप चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी का लिंक आपको दिया है, सभी स्टेट का जो जो Nmms exam conduct करवाते हैं, इसलिए आपको टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, बॉक्स में नीचे जाइए, उसके बाद आप अपने स्टेट के नाम के सामने जो लिंक है उस पर क्लिक कीजिए, आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। ऐसा आपको इंटरफेस होगा। देखिए अंडमान निकोबार का ये है S T V W dot and N I C dot in, ये सभी इसके ऑफिशियल वेबसाइट हैं। ये तो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे ही दिया है लिंक, इसलिए आपको कोई परेशानी नहीं होगी जिससे। उसके बाद आपको हम आगे बताते हैं किस प्रकार आपको Nmms का result check करना है। यहाँ पे जैसे आपके आप देख सकते हैं how to check NMMS result 2021 to 22। आपको बता दें कि कुछ स्टेट ऐसे भी होते हैं जो अपना Nmms exam का result ऑफलाइन मोड में जारी करते हैं, इसलिए आप ये भी ध्यान रखिएगा कि कोई कोई स्टेट ऑफलाइन मोड में भी अपना Nmms का result डिक्लेयर करते हैं, घोषणा करते हैं कि हमारा Nmms result offline से जारी होगा, इसलिए ऑफलाइन से भी कोई स्टेट कंडक्ट करवा सकते हैं, यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है। उसके बाद ऑनलाइन ज़्यादातर स्टेट इसे Nmms result देते हैं, इसलिए आपको बता दे रहे हैं किस प्रकार आप ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन या डेस्कटॉप से ईज़िली अपना result check कर सकते हैं। सबसे पहले पहला स्टेप आपको कैसे आप चेक करेंगे, चाहे आप किसी भी राज्य से हो, go to the official website of respective S C E R T. मैंने आपको पहले भी ये वीडियो बता दिया है, एस सी ई आर टी लगा के अपना स्टेट का नाम दे देना। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पे भी लिंक है, आई बटन पे क्लिक कीजिए, उसके बाद ये वीडियो देख लीजिए। एस सी ई आर टी लगा के department of the respective state और click on the NMMS result 2021 link to the given above. ठीक है, ऊपर जो ऑफिशियल वेबसाइट आपको दिया है, जैसे मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में आप जाइएगा, उसके बाद अपना स्टेट का नाम देख के उसके सामने वाले लिंक पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको एक पेज ओपन हो जाएगा उसका ऑफिशियल। उसके बाद देख सकते हैं Nmms 2021 result, यानी कि 2022 भी हम मान के चल सकते हैं। हर हर साल का ऐसा ही स्टेप होता है, ऐसा नहीं है कि ये केवल 2021 के लिए है। Nmms 2021 result PDF will be appear on the screen of the computer. Check students name. जैसे आप ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाइएगा उस स्टेट के, थ्री डॉट पे क्लिक करना है आपको, थ्री डॉट पे। उसके बाद आपको वहाँ result का एक आइकन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना नाम दे देना है, वहाँ पे रोल नंबर दे देना है, ठीक है, name, students name, school details. और उसके बता दें कि हर स्टेट हर साल एक मेरिट लिस्ट जारी करता है, जिसके आधार पर आपको ये कंफर्म होगा कि आपको स्कॉलरशिप दी जाएगी। इसलिए आपको मेरिट लिस्ट के लिए वेट करना होगा कुछ समय के लिए। कम से कम मेरिट लिस्ट आने में चार से पाँच मंथ लग जाते हैं, इसलिए आपको वेट करना होगा। Shortlisted candidates will be will also be able to check their scores in, ऐसा आपको result दिया जाएगा मैट एंड सेट, इसका result with cut off marks, मतलब आपको मेंटल एबिलिटी टेस्ट यानी कि रीजनिंग टाइप जो आपका मानसिक योग्यता परीक्षा का पेपर था, कितना उसमें नंबर आया है ये भी रहेगा। result जब आएगा उस ऑफिशियल वेबसाइट पर ये भी रहेगा उसके सामने। उसके बाद सेट यानी कि स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट यानी कि शैक्षिक योग्यता परीक्षा का भी आपको मार्क्स उसके सामने लिखा रहेगा कि मैट में इतना नंबर आया, सेट में इतना आया, टोटल भी लिखा रहेगा और उस आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। अगर अच्छा होगा result, कितना कट ऑफ गया उसके हिसाब से आपका सिलेक्शन हो जाएगा और कितना कट ऑफ जाएगा Nmms 2022 में, तो आप ऊपर आई बटन पे देख सकते हैं। उसके बाद देखिए ऑन फाइंड, इसके बाद on finding it they must download and take the print out of the result for the future. आपको बता दें कि जैसे आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर वहाँ ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना result ले लेंगे तो उसका प्रिंट आउट ज़रूर लगा ले, प्रिंट आउट उसका प्रिंट करवा ले ज़रूर, ताकि फ्यूचर के लिए आपको अच्छा हो। Nmms result उसका सेव टू प्रिंट पीडीएफ में उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, उसके बाद आपको उसका प्रिंट निकलवा लेना है, ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो आज का ये वीडियो हमारा यहीं समाप्त होता है, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। All the very best. एक बात और आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि आगे भी अगर फ्यूचर में आप कोई भी कंपटीशन exam देते हैं तो आपको ओ एम आर सीट भरने का सही तरीका जान लेना चाहिए, इसलिए स्क्रीन साइट पर click करके इस वीडियो को ज़रूर देखें।